नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे Atomy Australia के अंदर किस प्रकार से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है उसको फॉलो करना है। अगर आपकी टीम Australia में है तो Australia में किस प्रकार से ऑस्ट्रेलियन मेंबर्स की आईडी Atomy Australia के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना है, और अगर आप Australia में रहते हो तो आप अपनी टीम की जो आईडी है वो किस प्रकार से क्रिएट कर सकते हो, आप अपना खुद का अकाउंट कैसे क्रिएट कर सकते हैं, और सेम आप अपनी टीम क्रिएट करने के लिए किस प्रकार से जो स्टेप्स हैं वो आपको फॉलो करने हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ें उससे पहले जो मेंबर्स नए हैं हमारे इस चैनल पे, आप इसको सब्सक्राइब कीजिए इस यूट्यूब चैनल को, ताकि आपको लेटेस्ट जो Atomy से related global information time to time मिलते रहे। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि Team Warrior का ये जो चैनल है इंडिया के अंदर नंबर वन पे चल रहा है, और हमारा मेन फोकस रहता है कि एटोमियंस जितने भी Atomy इंडिया की जो टीम है उनको एक सही और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन देना, Atomy इंडिया और Atomy ग्लोबल इन्फॉर्मेशन। तो हम अपने चैनल के ऊपर टाइम टू टाइम आपके लिए नए नए वीडियो बना करके लेकर के आते रहते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इस चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Atomy Australia की जो वेबसाइट है आप सेंटर में चेक कर सकते हैं ऊपर Atomy dot com A U, ठीक है। आप Atomy डॉट के आर पे लॉगिन कर सकते हैं। राइट साइड में जो बॉक्स में आप Australia दिखाई दे रहा है आपको राइट साइड टॉप कॉर्नर में, वहाँ पे Australia Atomy Australia सेलेक्ट कीजिए और Atomy Australia की जो वेबसाइट है इस प्रकार से आप उस पर माइग्रेट कर सकते हैं। और ये Atomy Australia की वेबसाइट है, या डायरेक्ट आप लॉगिन कर सकते हैं अपनी आईडी से। ओके, तो इस प्रकार से आपको लॉगिन करना है यहाँ पे, ठीक है। जो फर्स्ट स्टेप ये है, एक्यूरेट आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड से एंटर करना है यहाँ पे। जैसे आप लॉगिन करोगे तो सेकंड स्टेप में आपको यहाँ पे Australia की जो आईडी है, Australia के मेंबरशिप की, या तो आप Australia के अंदर हो तो खुद आपको पता है Australia के अंदर एक चीज़ चाहिए, ABN number, Australian business number. जैसे इंडिया में पैन कार्ड नंबर होता है, सेम वे में Australia के अंदर ABN नंबर होता है, ठीक है। तो वो ABN number Australian business number होता है, ग्यारह डिजिट का, इलेवन डिजिट का। तो वो यहाँ पे एंटर करना बहुत ज़रूरी है। तो उसका जो नंबर है वो आपके पास होना चाहिए, ABN नंबर। अगर ऑस्ट्रेलियन सिटीजनशिप की आप Atomy में मेंबरशिप एंट्री कर रहे हैं तो ठीक है। तो उसका रजिस्ट्रेशन करते वक्त आपका ABN नंबर आपके मेंबर का आपके पास होना चाहिए या उसके खुद के पास होना चाहिए। Australian business number ग्यारह डिजिट का होता है वो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, तो इस स्टेप में दोस्तों आपको ज्वाइन अस के ऊपर क्लिक करना है। जैसा कि स्क्रीन के ऊपर आप रेड कलर सर्कल में देख रहे हैं ज्वाइन अस, आपको Atomy Australia का रजिस्ट्रेशन करना है, नई आईडी प्लेस करनी है, तो आपको ज्वाइन अस पे जो थर्ड स्टेप है उसके ऊपर क्लिक करना है। ओके, जैसे आप यहाँ पे थर्ड स्टेप के ऊपर क्लिक करोगे तो इसका जो नेक्स्ट विंडो है वो ओपन होगा और उसमें जितने भी स्टेप्स हैं वो आपको अच्छे तरीके से फॉलो करने हैं। तो की जो स्क्रीन है वो आपके सामने आएगी। तो इसमें सेकंड जो टर्म्स एंड एग्रीमेंट है, थर्ड है fill in membership information, fourth designate your sponsor, sponsor का आईडी नंबर और एप्लीकेशन कंप्लीट। पांच स्टेप में Atomy Australia का जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट होता है। फर्स्ट में आपको अपना स्टेटस चूज करना है, सेकंड में टर्म्स ऑफ एग्रीमेंट, थर्ड में fill in the membership, fourth में स्पॉन्सर नेम और लास्ट आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट। तो कस्टमर अकाउंट होता है इसमें और एक Distributor अकाउंट, दो अकाउंट होते हैं यहाँ पे। Atomy Australia में अगर आप मेंबरशिप लेना चाहते हैं, रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो दो तरह से कर सकते हैं, या तो कस्टमर अकाउंट या फिर Distributor अकाउंट। और हमें रजिस्ट्रेशन करना है Distributor अकाउंट क्योंकि हमें Atomy के साथ बिजनेस करना है। ओके, तो आपको सेलेक्ट करना है Distributor अकाउंट। अगर आप Atomy के साथ बिजनेस नहीं करना चाहते हैं, सिर्फ प्रोडक्ट यूज़ करना चाहते हैं तो कस्टमर अकाउंट आपको यूज़ करना है फर्स्ट वाला। और Consumer मेंबरशिप क्या होती है वो कस्टमर अकाउंट वाले में बनेगी आपके Consumer मेंबर। इसमें सिर्फ आप प्रोडक्ट्स बाई कर सकते हैं, आपको ग्रुप का जो पीवी है उसका कमीशन नहीं मिलेगा, ठीक है, आपकी अर्निंग नहीं होगी यहाँ पे अगर आप Consumer मेंबरशिप यहाँ पे लेते हैं तो ओनली। और आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। Member types design design to allow new member to register without having to apply for an ABN number. आपको यहाँ पे अपना ABN नंबर नहीं डालना। जब आप Consumer मेंबर आईडी रजिस्ट्रेशन करते हो तो Australia बिजनेस नंबर जो होता है ABN नंबर बोलते हैं उसको, तो वो यहाँ पे आपको नहीं डालना है, ठीक है। और special benefits of Atomy members के लिए क्या है सेकंड में, इसको भी आपको पढ़ना है, ठीक है। और आप Consumer मेंबर अकाउंट को ऑनलाइन आप एडिट ऑप्शन में जा करके ABN नंबर डाल करके उसको Distributor अकाउंट में कन्वर्ट भी कर सकते हैं। ओके, जब आपको प्रोडक्ट लगा अच्छा है, आपने यूज़ किया तो आप अपना Consumer अकाउंट और बिजनेस अकाउंट में कन्वर्ट कर सकते हो। उसके लिए आपको एडिट माई अकाउंट में ABN नंबर एंटर करना पड़ेगा। ओके, और ये जो लास्ट का जो सेकंड है इसको आपको पढ़ना है पूरी तरीके से, इसमें सारी चीज़ें दे रखी है। तो Consumer अकाउंट, Distributor अकाउंट सब पढ़ना है। तो हम अब Distributor अकाउंट के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरीके की विंडो आपके सामने ओपन होकर के आएगी यहाँ पे। ओके, तो टर्म्स एंड एग्रीमेंट्स हैं यहाँ पे, तो जितने भी टर्म्स एंड एग्रीमेंट्स हैं ये आपको पढ़ना है यहाँ पे। ओके, ए टू जेड चीज़ इसको कंफर्म करना है और जितने बॉक्स हैं उसके ऊपर आपको क्लिक करना है, ठीक है, जितने भी बॉक्स हैं। तो please click the box if you are agree. तो एग्री होने के बाद ये दो तरह के बॉक्स इस पर क्लिक करना है और फिर लास्ट में कंफर्म के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप कंफर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी एक नई विंडो ओपन हो जाएगी और सारी टर्म्स एंड कंडीशन आपको पढ़नी है पहले, ठीक है, तभी आपको यहाँ पे कंफर्म करना है। तो जैसे कंफर्म पे हमने क्लिक किया तो वेबसाइट का जो थर्ड पार्ट है वो यहाँ पे ओपन होगा। फिर जो रजिस्ट्रेशन पार्ट है उसमें जो बेसिक डिटेल्स हैं वो आपको फिलअप करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। और बेसिक डिटेल्स फिलअप करने के बाद आपको स्पॉन्सर आईडी नंबर और उसके बाद एक बार रिव्यू करना है और उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो गया यहाँ पे। नेक्स्ट जो कंफर्म किया आपने terms and condition, third part fill in the membership information. Okay, ये मेंबरशिप इंफॉर्मेशन आपको फिलअप करना है। आपकी जो आईडी है, अगर आप Australia के सिटीजन्स हैं तो क्या क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा वो सारी चीज़ें यहाँ पे दिख दिखा रखी है। या आप Atomy Australia में अपने मेंबरशिप रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो ये सारी डिटेल्स आपको अपने मेंबर से लेनी पड़ेगी और आप उसका जो रजिस्ट्रेशन है वो खुद कर सकते हैं। कंट्री सेलेक्ट ऑलरेडी है Australia, first name and last name यहाँ पे आपको डालना है जो कि आपका ABN नंबर में है। मेल और फीमेल सेलेक्ट करना है यहाँ पे। फिर जो एग्जैक्ट डेट ऑफ बर्थ है वो आपको सेलेक्ट करनी है। और ये ABN नंबर होता है Australian Business Number, तो ये आपको सेलेक्ट करना है हंड्रेड परसेंट। इसके बगैर आप वहाँ पे Atomy के साथ बिजनेस नहीं कर पाएंगे, आपका जो अकाउंट वो बिजनेस अकाउंट नहीं माना जाएगा, ठीक है। ABN नंबर यहाँ पे एग्जैक्टली ग्यारह डिजिट का एक कोड होता है, वो आपको डालना होता है। जिस प्रकार से इंडिया में पैन कार्ड होता है इसी प्रकार से वहाँ पे ABN number put up करना है। फिर mobile number, post code, city, state, address, email address. Email address में ये आपको फर्स्ट वाले में एंटर करना है, राइट में जीमेल या जो भी है वो सेलेक्ट करना है, ठीक है। और फिर आपको ये सारी चीज़ें एक बार चेक करनी है कि सही डाली है कि नहीं आपने, और उसके बाद पासवर्ड सेलेक्ट करना है। और जीमेल, ईमेल या जो भी है, रेडिफ मेल, हॉटमेल, वो आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है। और प्राइवेट पासवर्ड फिर आपको डालना है यहाँ पे, ठीक है। जो पासवर्ड आप यूज़ करना चाहते हो लॉगिन के टाइम, आपका पर्सनल पासवर्ड, उस पासवर्ड को आपको शेयर नहीं करना है, अपने तक ही सीमित रखना है, ठीक है। पर्सनल पासवर्ड, प्राइवेट पासवर्ड आपको यहाँ पे यूज़ करना है। उस पासवर्ड से आप Atomy के अंदर सारी चीज़ें देख सकते हो आप अपने अकाउंट के अंदर, ओके, वेबसाइट और इंक्लूडिंग जो भी इन्फॉर्मेशन है। और गेस्ट पासवर्ड का मतलब ये होता है कि इससे आप लिमिटेड पार्ट वेबसाइट का देख पाओगे, चाहे आप इंडिया में हो चाहे किसी भी कंट्री में हो। गेस्ट पासवर्ड का मतलब ये होता है कि आप सिर्फ यूज़र आईडी और गेस्ट पासवर्ड एंटर करके उसमें लिमिटेड पोर्शन ही देख पाओगे, बाकी एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं देख पाओगे, ठीक है। जैसे वेबसाइट और प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशंस और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, ये आप गेस्ट पासवर्ड के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है। तो गेस्ट पासवर्ड आप चूज़ कीजिए और आप उसका यूज़ कर सकते हैं तीन तरीके से। रजिस्ट्रेशन पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं, मेंबर के लिए, प्रोडक्ट्स के लिए, लिमिटेड पार्ट कर पाएंगे उससे आप, ठीक है। और उसके बाद सारी चीज़ें आपको एक बार यहाँ पे कंफर्म करनी है, सब चीज़ें आपकी सही है कि नहीं, जितनी भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपने एंटर की है वो बिल्कुल एक्यूरेट होनी चाहिए। और नेक्स्ट पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट के आप स्पॉन्सर आईडी यहाँ पे आपको डालना है और फिर स्पॉन्सर आईडी आपको चेक करना है और उसके बाद सेंटर डालना है आपको, ठीक है। तो स्पॉन्सर आईडी यहाँ पे आपको एंटर करना है और राइट साइड में सर्च पे क्लिक करना है कि जो आपकी स्पॉन्सर आईडी है वो एक्यूरेट है कि नहीं। जो स्पॉन्सर आईडी होगी उसका नाम यहाँ पे बिल्कुल सेंटर में आएगा, ठीक है। तो उसको आपको सेलेक्ट करना है, ओके। तो स्पॉन्सर आईडी चेक करना है कि सही है कि नहीं और उसके बाद कंफर्म करना है। जैसे आप कंफर्म पे क्लिक करोगे उसके बाद जो नेक्स्ट विंडो इस तरीके की आएगी, ओके। और इस तरीके की जो विंडो आएगी और इसमें आपको सेंटर भी सेलेक्ट करना है, ओके, सेंटर। और Atomy Australia के अंदर आप किस एरिया में हो, आपके नियरेस्ट सेंटर कौन सा है वो यहाँ पे सेलेक्ट करना है, नियरेस्ट एजुकेशन सेंटर, ठीक है। और स्पॉन्सर आईडी चेक कीजिए आप, उसको कंफर्म कीजिए, उसके बाद सेंटर सेलेक्ट कीजिए और उसके बाद इस प्रकार से स्पॉन्सर आईडी का सेंटर में आएगा। इसको जैसे कंफर्म करेंगे तो नेक्स्ट विंडो आपका इस प्रकार से आएगा और यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स चेक करनी है कि आपने जो भी एप्लीकेशन इन्फॉर्मेशन यहाँ पे एंटर किया है वो एक्यूरेट है कि नहीं।
तो रिव्यू करना है इन्फॉर्मेशन का, ठीक है, फिर कंफर्म पे करना है और लास्ट में आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे सक्सेसफुली हो गया है और आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड नोट करके रखिए और guest password, email ID, mobile number, जो भी डिटेल्स आपने डाली है एक डायरी में नोट करके लिखिए। और आपका Atomy Australia के अंदर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है और अब आप अपनी एक टीम क्रिएट कर सकते हैं, अच्छी सी Consumer की टीम क्रिएट कर सकते हैं और अच्छे लीडर्स की एक टीम बनाइए। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों मैंने आपको दी है। Atomy Australia में आप रजिस्ट्रेशन कैसा कैसे कर सकते हैं, उसका प्रोसीजर क्या है, बिल्कुल सिंपल प्रोसीजर है। और लास्ट में एक छोटा सा वीडियो और प्ले करूँगा थर्टीन स्टेप्स का, तो आपका एक बार और क्लियर हो जाएगा डेफिनेटली। और जैसा कि team warrior all over world में जा चुकी है, आप सभी को पता है। और अगर आप Atomy Team Warrior के साथ जुड़ना चाहते हैं इंडिया में तो आप हमें कॉल कीजिए, व्हाट्सअप कीजिए, आपको Team Warrior एजुकेशन सिस्टम का दोस्तों पूरा सपोर्ट मिलेगा। और यहाँ पे जो एजुकेशन सिस्टम है हमारा, इंडिया के अंदर सबसे बेहतरीन टीम है हमारी और स्मार्टेस्ट एजुकेशन सिस्टम है हमारा। और जितने भी हम ट्रेनिंग्स देते हैं वो अभी ऑनलाइन ऑफलाइन, अभी ऑफलाइन तो हो नहीं रहा है जैसा कि आपको पता है कोरोना चल रहा है, तो डेली बेसिस पे हमारी जूम मीटिंग्स चलती रहती हैं फुल डे, ठीक है, हर स्टेट्स में। तो आप आइए ज्वाइन कीजिए Team Warrior को और डेफिनेटली आपका फ्यूचर Team Warrior के साथ हंड्रेड परसेंट सक्सेस होने वाला है और Team Warrior एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाने जा रही है बहुत ही जल्दी Atomy इंडिया के अंदर, ठीक है दोस्तों। तो आप स्टार्ट कीजिए और Team Warrior के साथ ज्वाइन कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अगर आपकी टीम Australia में है तो, या आप Australia में अपनी टीम क्रिएट करना चाहते हैं तो। और इस वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। और थैंक यू वेरी मच दोस्तों।